Hello students, welcome to my YouTube channel Shzclasseshtet। तो जैसे आपको पता है कि HTET TGT SCIENCE का जो हमारा केमिस्ट्री और फिजिक्स का सिलेबस था वो हम कंप्लीट कर चुके हैं। तो अगर आप इतना भी कर लेते हो ना तो वो एनफ हो जाएगा, लेकिन आपने इसको अच्छे से करना है कि अगर यहाँ से क्वेश्चन आएगा ना तो आपका वो नहीं छूटना चाहिए, तभी आप बोल सकते हो कि इन दोनों को आपने अच्छे से किया है। अदरवाइज देखो यहाँ से हमने जो पोर्शन कंप्लीट किया है ना वो एनसीईआरटी से ही किया है। अगर आपको लगता है कि ये बेनिफिशियल है तो आप इसके लिए जा सकते हो। ये अब हमने यहाँ पे सिलेबस कंप्लीट करने के बाद यहाँ से पीवाईक्यू प्रैक्टिस, पीवाईक्यू तो मैंने सिलेबस के साथ में ही करवा दिए थे। अब हम कर रहे हैं इनके क्वेश्चंस की प्रैक्टिस, और ये जो क्वेश्चंस है ना वो मैंने अपने आप से नहीं बनाए हैं, ये वाले हम करेंगे एनसीईआरटी चैप्टर एंड क्वेश्चन जो होते हैं ना, एक लेसन के जो पीछे क्वेश्चन होते हैं वहाँ से उन वाले क्वेश्चन को हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि सिलेबस में से हमारा एग्जाम आएगा और वो एनसीईआरटी से आएगा। तो वो एनसीईआरटी, तो देखो एनसीईआरटी ही से आएगा ना, तो वो लेसन से भी आ सकता है और चैप्टर एंड क्वेश्चन से भी आ सकता है, तो वो हम नहीं बोल सकते कि कहाँ से आएगा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे सॉर्टिंग मटेरियल इनटू ग्रुप्स को। अब ये वाले मैं कैसे कर रही हूँ, देखो जैसे पहले मैंने सिलेबस कंप्लीट करवाया था ना आपका चैप्टर वाइज, वैसे ही हमने अब ये वाली सीरीज स्टार्ट की हुई है। तो आप ये लगाओ जैसे हमारे 15 डेज में सिलेबस हमने कंप्लीट किया, वैसे ही आपके मैं 28 या 27 तक जो सारे हैं वो प्रैक्टिस करवा दूँगी। तो इसके लिए आप यहाँ से जा सकते हो। और यहाँ से देखो हमारा जो आज का टॉपिक रहेगा ना, सॉर्टिंग मटेरियल इनटू ग्रुप्स। और कई बच्चे बोलते हैं कि मैम पहले वाले दिन बता दिया करो, तो आप पहले है ना इस वाले लेसन की जो वीडियो है ना उसको देख के आना, उसके बाद ही आपके ये पता चलेगा कि आपको ये लेसन है वो कितना समझ में आया। ये वाला क्लास आपका जो लेसन है ना वो सिक्स क्लास से है, और पहले आपने वो वाली वीडियो देख के आनी है, प्लेलिस्ट बनी हुई है HTET TGT SCIENCE TOPICWISE के नाम से, तब उसके बाद इसको आके लगा के देखना कि कितने पीवाईक्यू, कितने जो ये चैप्टर एंड क्वेश्चन है वो आपसे सोल्व हो पाते हैं, कितने नहीं हो पाते हैं, तभी आपको अपना एनालिसिस अच्छे से होगा कि हमें कितना समझ आया। और कल हम किस चैप्टर के लेके आएँगे वो कौन सा होगा, जो भी हमने प्लेलिस्ट में इससे नेक्स्ट वाला चैप्टर होगा ना, जैसे हमने one by one syllabus complete किया उसी अकॉर्डिंग उसी सीक्वेंस में हम यहाँ पे इन क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। तो बस ये वाली चीज आपको बतानी थी। अब हम चलते हैं हमारे टॉपिक पे। तो यहाँ से देखो क्या है, name 5 object which can be made from wood. तो सबसे पहला आपका क्वेश्चन क्या है कि हमें 5 सब्जेक्ट बता, ऑब्जेक्ट बताने हैं जो वुड से बने हो। तो कुछ नहीं इसमें, तो देखो आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हो कोई भी 5 सब्जेक्ट। सॉर्टिंग इनटू ग्रुप्स का मतलब ही क्या है, मटेरियल इनटू ग्रुप का मतलब क्या है कि अलग-अलग उनकी क्वालिटी के बेसिस पे, उनकी अपीयरेंस के बेसिस पे हम पार्टिकल जो हमारे सब्सटेंस होंगे उनको अलग-अलग ग्रुप्स में बांट दी कि कोई सर्कल है जैसे बॉल हो गई सर्कल है, मेज हो गई, वहाँ पे वो स्क्वायर टाइप की होती है या रेक्टेंगल टाइप की होती है। तो आपको बोला जाए कि यहाँ से इनकी शेप के बेसिस पे इनको अलग-अलग करो, तो हम इनको जो राउंड शेप की होंगे उनको अलग लिख देंगे, जो स्क्वायर शेप की होगी उनको अलग लिख देंगे। तो ऐसे हमने उनकी क्वालिटी के बेस पे, या उनकी अपीयरेंस के बेस पे, या उनकी जो प्रॉपर्टी वहाँ पे हमें मेंशन होगी ना उसके बेस पे हमें मटेरियल्स को अलग अलग ग्रुप में बांटना ही क्या, क्या कहलाता है, सॉर्टिंग मटेरियल इनटू ग्रुप्स कहलाता है। तो हमारे पास यहाँ पे क्या है कि फाइव ऑब्जेक्ट आपको बताने हैं कि जो वुड से बने होंगे। तो ये तो बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, आप बता सकते हो। तो कौन से कौन से हो जाएंगे, जो भी हमें अपने चारों तरफ दिखता है, टेबल हो गई, चेयर हो गई, दरवाजे भी बनते हैं, डोर हो गए, बॉक्स हो गए, डेस्क हो गए। तो ये सारी जो चीजें आप जो वुड से बनती हैं इनको लिख सकते हो, इसमें कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट है select those object from the following which shine. तो आपको देखो ऐसे ही क्वेश्चन मिलेगा, जैसे मैंने इसको बोल दिया ए बी सी डी, तो वो ऑब्जेक्ट आपने बताने हैं जो शाइन होएंगी, कि इनमें से कौन से ऑब्जेक्ट है वो शाइन होएंगे। तो जैसे एग्जाम्पल आपको मिलेगा A and B, A B C, A B D, उसके बाद हो जाएगा ए एंड बी, और उसके बाद हो जाएगा ए एंड सी। तो ये आपने अपनी ऐसी प्रैक्टिस करनी है, जैसे मैंने आप लोगों को ये ऑप्शन दिया है ए बी सी डी, तो एक बार आपने वीडियो को पॉज करके और अपने अकॉर्डिंग लगाना है कि इनमें से कौन सा जो आंसर है वो सही होएगा। क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया है कि select those object from the following which shine, तो इनमें से कौन सा ऑब्जेक्ट होगा जो शाइन करेगा। एक ग्लास बाउल है, प्लास्टिक टॉय है, स्टील स्पून है और कॉटन शर्ट है। तो आपने बताना है ए बी डी होगा, ए बी सी होगा, ए बी होगा या ए सी होगा। तो एक बार पॉज करके वीडियो को आपने इसकी प्रैक्टिस करके देखनी है। तो देखो ग्लास बाउल होगा, तो अगर ग्लास बाउल है तो उसमें शाइनिंग होएगी, है ना, उसमें शाइनिंग होएगी, मीन्स ए ऑप्शन हमारे पास होएगा। उसके बाद प्लास्टिक का टॉय है, प्लास्टिक में जो प्लास्टिक का टॉय होएगा ना उसमें शाइनिंग नहीं होती है, है ना। प्लास्टिक का टॉय आपने देखे होंगे, बच्चे खेलते हैं जिनसे, उसमें शाइनिंग नहीं होती है, तो बी नहीं होएगा, हमारे ऑप्शन में बी नहीं होएगा। तो ऐसे ही ऑप्शन आपको एग्जाम में भी मिलते हैं। देखो बी इसमें है ये कट जाएगा, इसमें है ये कट जाएगा, इसमें है ये कट जाएगा, तो ऑप्शन डी हमारे पास सही बचेगा। स्टील स्पून है, तो स्टील स्पून हमारे घरों में भी होती है ना, तो उसमें तो शाइनिंग होती है, तो सी भी हो जाएगा, वो ए सी है। कॉटन शर्ट, तो कॉटन की जो शर्ट होती है उसमें शाइनिंग बिल्कुल भी नहीं होती है, कॉटन सूती कपड़ा नहीं बोलते हम उसको, उसमें शाइनिंग नहीं होती है। तो इसीलिए हमारे पास ये वाला जो डी भी गलत हो गया, बी भी गलत हो गया, तो ए और सी सही है, और ए और सी कौन से ऑप्शन में गिवन है, ऑप्शन डी में गिवन है, तो इसीलिए हमारा क्वेश्चन टू का ऑप्शन डी है वो सही हो जाएगा। उसके बाद देखो question three, match the object given below with the materials from which they could be made. तो हमें बताने हैं, देखो ये ऑब्जेक्ट हमें गिवन है और ये हमें मटेरियल गिवन है, तो हमें बताना है कि कौन सा ऑब्जेक्ट है वो कौन से मटेरियल का बना होगा। वो एक से ज़्यादा मटेरियल के भी बने हो सकते हैं और एक से कम मटेरियल के भी बने हो सकते हैं, ठीक है। तो एक से ज़्यादा के भी बने हो सकते हैं और कोई है जो एक का भी बना हो सकता है। तो यही चीज़ हमें बतानी है। तो देखो मैच the column में करके ये भी पूछा जा सकता है ना आपसे, तो ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं। तो यहाँ से हम आपको देख रहे हैं, देखो बुक है, सबसे पहले हम बुक को लें, तो बुक हमने ली, तो देखो ग्लास से बुक बन सकती है, नहीं बन सकती, वुड से बन सकती है, क्योंकि जो हमें कागज मिलता है वो वुड से ही तो बन मिलता है, पेपर से भी बन सकता है, उसके बाद लेदर से बुक हम नहीं बना सकते, प्लास्टिक से भी बुक हम नहीं बना सकते। अब वो ये मत बोल देना कि उसके जो का वो नहीं होते, जैसे जो उनका कवर किया होता है उसको, कि वो तो प्लास्टिक का होता है, लेकिन यहाँ पे हमें बुक के देखना है कि बुक पूरी बुक हम जिससे बना सकें। उसके बाद क्या है, टम्बलर है। तो टम्बलर, टम्बलर हम ग्लास का बना सकते हैं, वुड का भी बना सकते हैं, प्लास्टिक का बना सकते हैं, पेपर और लेदर का नहीं बना सकते। तो ग्लास हो जाएगा, वुड हो जाएगा और हमारे पास प्लास्टिक हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है चेयर। तो चेयर देखो, चेयर कहाँ से बना सकते हो आप? जो हमारे पास चेयर होएगी, देखो ग्लास की चेयर आपने देखी है कहीं पे? नहीं मिलेगी, मेज मिल सकती है, चेयर आपने नहीं देखी होगी। वुड है, चेयर है वुड की हो सकती है, पेपर की चेयर है नहीं हो सकती, लेदर की चेयर भी नहीं होती और प्लास्टिक की हो सकती है। तो क्या हो जाएगा चेयर के लिए, क्या हो गया, वुड और प्लास्टिक, ठीक है। उसके बाद टॉय है, टॉय किस चीज से बन सकता है? देखो टॉय तो ग्लास से भी बन सकता है, वुड का भी हो सकता है, पेपर का भी बन सकता है खिलौना तो, और प्लास्टिक का भी बन सकता है और लेदर का भी बन सकता है। तो जो हमारे पास टॉय है वो तो इनसे सभी से बन सकता है, ग्लास से भी, वुड से भी, पेपर से भी, लेदर से भी और प्लास्टिक से भी, तो वो सबसे बन सकता है। उसके बाद है शूज। तो शूज है, देखो शूज आपने ग्लास के देखे होंगे, नहीं देखे, तो ग्लास के नहीं बन सकते। शूज है वुड के भी नहीं होते, जूते नहीं होते ना, लकड़ी के जूते नहीं होते। ऐसे ही जो पेपर है वो पेपर के भी नहीं होते, लेदर के हो सकते हैं और प्लास्टिक के भी होते हैं, लेदर के हो सकते हैं और प्लास्टिक के भी हो सकते हैं। तो यहाँ से शूज किसके किसके हो गए, लेदर और प्लास्टिक के हो गए। तो वापस रिवीजन करते हैं एक बार। बुक किससे बन सकती है, वुड और पेपर से बन सकती है। उसके बाद टम्बलर किससे बन सकता है, ग्लास से, वुड से, पेपर से बन सकता है। उसके बाद चेयर है वो कहाँ से बनेगी, वुड से बन सकती है, प्लास्टिक से। टॉय है ग्लास से भी बन सकता है, वुड से, पेपर से, लेदर से, प्लास्टिक से, सबसे बन सकता है। शूज है लेदर से बन सकते हैं और प्लास्टिक से बन सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है state whether the given statements given below are true and false. तो देखो यहाँ पे क्या है, हमें बताना कि ये सही है या गलत है। तो ये आप ये मत सोचना कि ये हमारे काम नहीं आएंगे, क्योंकि काम आएंगे ये आपके और क्वेश्चन यहीं से बनेंगे, बस वहाँ पे वो ऑप्शंस की फॉर्म में लिख देंगे। अब मेरे पास इतना टाइम नहीं है कि मैं इन क्वेश्चंस को ऑप्शन की फॉर्म में लिख के समझाऊं, तो इसलिए मैं आपको ऐसे समझा रही हूँ और आपने देख लेना अपने अकॉर्डिंग, पहले इनके आंसर करके देखने हैं। अब आपसे इतना भी नहीं हो पाएगा ना सर से कि हम यहाँ से चैप्टर एंड क्वेश्चन उनकी प्रैक्टिस कर लें। अब लेसन मैंने पहले सारे वन बाय वन सारे समझाए हुए हैं, अब तो बस क्वेश्चन की प्रैक्टिस है वही बचती है। तो देखो trans stone is transparent while glass is opaque. तो आपने तीन चीजें हमने पढ़ी थी, ट्रांसपेरेंट, ट्रांसलूसेंट और ओपेक, तीन चीजें वहाँ पे हमने पढ़ी थी। तो ये चीजें हम अच्छे से देख के आए, जिसमें से हम क्लियरली देख सके वो हम, उसको हम क्या बोलते हैं, ट्रांसपेरेंट बोलते हैं। और ओपेक जिसमें से हम नहीं देख सकते, बिल्कुल भी नहीं देख सकते, वो ओपेक होते हैं। और ट्रांसलूसेंट होते हैं जिसमें से हम देख तो सकते हैं लेकिन क्लियरली चीजों को नहीं देख पाते, उनको हम क्या बोलते हैं, ट्रांसलूसेंट बोलते हैं। तो यहाँ से देखो स्टोन ट्रांसपेरेंट है, ट्रांसपेरेंट का मतलब है कि हम उसमें से आर पार अच्छे से देख सकते हैं, लेकिन क्या पत्थर में से आप देख पाओगे, नहीं देख पाओगे। ऐसे ग्लास है, ग्लास हमारे पास क्या होता है, ट्रांसपेरेंट होता है, तो ये भी गलत हो जाएगा। तो इसका हमारे पास क्या आ गया, फॉल्स आ गया। उसके बाद नेक्स्ट सेकंड है, a notebook has lustre and while eraser does not. कि नोटबुक का तो लस्चर होता है, लस्चर मीन्स हम बोल सकते हैं प्रॉपर्टी शाइनिंग करने की। तो देखो ना तो नोटबुक शाइन करती है हमारी, जो कागज होते हैं वो शाइन नहीं करते, और हैज लस्चर उसको भी नहीं होता ना, और इरेजर भी है उसको भी लस्चर नहीं होता। तो ये वाली चीज़ तो सही थी, लेकिन ये भी तो गलत है ना, तो इसलिए इसका भी क्या आ जाएगा, फॉल्स आ जाएगा। चौक डिजोल्स इन वाटर, जो हमारे पास चौक होता है वो पानी में घुल जाता है। तो एक बार आप घोल के देखना वो डिजोल्व नहीं होगा, उसमें क्या होगा, उसके जो पार्टिकल है ना, जैसे मैंने वाटर लिया और उसमें मैंने चौक का पाउडर लिया, उसको डिजोल्व करने की कोशिश करूँगी ना मैं, तो जो चौक पाउडर होगा वो वहाँ पे सस्पेंड हो जाएगा, लटक जाएँगे, मीन्स, मीन्स उसके पार्टिकल आपको दिखेंगे, वो डिजोल्व कभी भी नहीं होते, और कुछ टाइम बाद वो नीचे सेटल डाउन भी हो जाते हैं। तो यहाँ पे ये भी क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्या है, a piece of wood floats on water, तो जो लकड़ी का टुकड़ा होता है वो वाटर पे फ्लोट होता है, तो ये वाली चीज क्या है, सही है। क्यों, ये वाली चीज हमने किसके बेसिस पे देखी थी, डेंसिटी के बेसिस पे देखी थी कि अगर किसी भी ऑब्जेक्ट की डेंसिटी है वो वाटर से कम है तो वो उस पर क्या करेगा, फ्लोट करेगा। अगर ऑब्जेक्ट वो ज्यादा डेंस है वाटर से तो वो उसमें सिंक करेगा। तो जो वुड होता है ना उसकी जो डेंसिटी होती है वाटर से क्या होती है, कम होती है, तो इसलिए वो फ्लोट होएगा, डूबेगा नहीं, सिंक नहीं करेगा। उसके बाद है next, sugar does not dissolve in water. क्या शुगर है वो पानी में डिजोल्व नहीं होती? शुगर तो पानी में अच्छे से डिजोल्व हो जाती है, तो ये भी क्या हो जाएगा, false. Oil mixes with water, क्या जो ऑयल है वो पानी के साथ मिक्स हो जाता है? नहीं होता ना, तो ये भी क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। उसके बाद क्या, sand settle down in water, तो सैंड है वो मिट्टी में सेटल हो जाती है। देखो अब आप एक एग्जांपल में बताती हूँ, आपने उसका कमेंट सेक्शन में जवाब देना, या मीन्स खुद से इसका अंदाजा लगा के देखना, बता पाते हो नहीं, इससे पहले वाली वीडियो में हम डिस्कस करके आए। जैसे हम पानी में मिट्टी मिलाते हैं तो कुछ टाइम बाद हमने देखते हैं कि जो वो मिट्टी है वो पानी में सेटल डाउन हो जाती है, और नेक्स्ट स्टेप में हम दूसरा वाले का बीकर लेके एक में तो हमारे पास मिट्टी रह जाती है और सेकंड वाले में पानी मिल जाता है। तो आपने इन यहाँ पे कौन सा प्रोसेस होता है कि जब पानी में जो मिट्टी होती है वो नीचे सेटल डाउन हो जाए और फिर उस सेटल डाउन हुई मिट्टी को दूसरे बीकर में अलग करना, इन दोनों प्रोसेस का जो नाम है वो आपने याद करना है कि वो क्या होएगा, तभी आ, और आपने कमेंट करके बताना है अगर आप बता सकते हैं तो, अदरवाइज आपको खुद से तो जरूर देखना है कि क्या होएगा वो। तो यहाँ से हमारे पास क्या हुआ कि हाँ सैंड सेटल होती है तो ये क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा। उसके बाद क्या कि विनेगर डिजोल्व इन वाटर, तो जो विनेगर है वो पानी में डिजोल्व हो जाता है, तो ये बात भी सही है, तो ये भी क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है Given below the what are the name of some object and material. यहाँ पे देखो वाटर दिया है, बास्केटबॉल दिया है, orange, sugar, globe, apple, earthen pitcher, मटका होता है जो मिट्टी का मटका नहीं होता वो। तो हमें बताना है कि राउंड शेप के कौन से होंगे और अदर शेप के कौन से होंगे। देखो यहाँ पे ऑप्शन कैसे मिलेंगे आपको कि राउंड शेप किसकी किसकी होएगी, तो सारे ऑप्शन जैसे मैं इसको यहाँ पे ए दूं, B C D E F G, ठीक है। तो हमारे पास option A B C D अगर मैं आपको बना के दूं यहाँ से, यही चीजें आती है एग्जाम में। हमें लगता है हम यहाँ पे छोटी छोटी चीजें सोचते हैं कि हमें आती है और एग्जाम टाइम से हमारे दिमाग से निकल जाती है, तो यही चीज रहती है। बाकी सारी चीजें है ना यहीं से पूछी जाती हैं और कहीं से ये नहीं आती, ठीक है। तो आपके पास जैसे मैं ऑप्शन दूं, यहाँ से हो जाएगा हमारे पास A B C D E, और राउंड शेप वाले बताने हैं ना हमें, हमें ई, उसके बाद हो जाएगा ए डी, उसके बाद हो जाएगा जैसे A B C E F, A को हटाओ यहाँ से, नहीं तो रहने दो, A B C E F और जी, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आपके पास रहेगा B C E F G. तो आपने बताने हैं इनमें से राउंड शेप के कौन से होंगे। तो या तो वीडियो को पॉज कर लो और फिर आप देखना और देखना कि आपको पता चलता है या नहीं। तो अब चलते हैं हम हमारे आंसर की साइड। देखो ए है वाटर, ए, ए क्या है, वाटर है। तो वेट, वाटर की जो शेप है वो राउंड नहीं होती ना, वो तो हम जिस भी हमारी जो भी हम लेते हैं ना चीजें लेते हैं, जो भी हम मटेरियल लेते हैं जिसमें उसको डाल लेंगे उसी ऑब्जेक्ट की शेप वो ले लेता है। तो वाटर है वो राउंड शेप का हम नहीं बोल सकते, तो ए नहीं आएगा ऑप्शन में। तो ए इसमें है, ए इसमें है, ए इसमें है, तो ये तो हमारा ऐसे ही हो गया कि डी आएगा इसका सही answer, B C E F G. देखते हैं बास्केटबॉल है तो वो राउंड शेप की होती है, उसके बाद ऑरेंज है वो भी राउंड शेप का होता है, उसके बाद है शुगर, तो देखो शुगर है, चीनी, चीनी के दाने हैं वो क्या राउंड शेप के होते हैं? नहीं होते, उनकी तो शेप हम बता ही नहीं सकते कि उनकी शेप कौन सी होगी, कोई किसी शेप का होता है, कोई किसी शेप का होता है, तो हम स्पेसिफिकली ये नहीं बोल सकते ना वो राउंड शेप का होएगा, तो डी नहीं आएगा, तो डी नहीं है इसमें, सही बात है कि ए और डी है वो नहीं आएंगे। बाकी ई एफ जी है, देखो ग्लोब है, ग्लोब भी राउंड शेप का होता है, एप्पल भी राउंड शेप की होती है, जो हमारा मटका है वो भी राउंड शेप का होता है, तो ई एफ जी आएंगे, तो ऑप्शन डी ऐसे करके आपका करेक्ट हो जाएगा। अब नेक्स्ट देखो सेम ऑप्शन आपके रहेंगे। अब आपको बताना है कि क्या है अदर शेप के कौन से होंगे, अदर शेप के कौन से होंगे। जब हमारे पास राउंड शेप के ये हो चुके हैं तो अगर आपको राउंड शेप के लिए जाना है तो हमारे पास ऑप्शन डी करेक्ट है, लेकिन अदर शेप के लिए आप जाओगे तो क्या हो जाएगा, देखो अदर शेप में क्या आया, वाटर आया और शुगर आया, ए और डी आया, तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये वाला था हमारा किसके लिए, फर्स्ट के लिए। राउंड शेप में क्या होंगे, बाकी सारे होंगे, और अदर शेप में वाटर और शुगर हो जाएंगे, तो ऑप्शन सी हमारा इसके अकॉर्डिंग सही हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट चलते हैं, हमारे पास क्या है, देखो जो इसका ऑप्शन पार्ट बी है, ईटेबल्स और नॉन ईटेबल्स। तो ऐसे ही आपका ऑप्शन बन के आ जाएगा कि कौन से ईटेबल है, नॉन ईटेबल है। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं, वैसे ही देखो ईटेबल है, वाटर है, ठीक बात है, ईटेबल है। बास्केटबॉल को खा सकते हो? नहीं खा सकते, या खा सकते हो? तो बास्केटबॉल। ऑरेंज है, ईटेबल होएगा। शुगर भी ईटेबल होएगी। क्या कोई ग्लोब को खा सकता है? नहीं खा सकते। उसके बाद एप्पल है, एप्पल को खा सकते हैं। क्या कोई मटके को खा सकता है? नहीं खा सकते। तो बस ऐसे आपने इनको लिखने थे। ये हमारे पास ईटेबल हो गए और ये नॉन ईटेबल हो गए। तो बस यही चीज इनमें आपने देखनी थी। उसके बाद देखो, let all items known to you to float on water, check and see if they will float on oil or kerosene. आपने सारे आइटम चेक करने हैं जो फ्लोट ऑन वाटर होंगे और आपने बताना कि क्या वो ऑयल और केरोसिन पे भी फ्लोट होंगे। तो देखो यहाँ से है क्या है, ये वाली चीज किस पे डिपेंड होती है, डेंसिटी पे डिपेंड होती है। जिस भी ऑब्जेक्ट की, जिस भी ऑब्जेक्ट की, ऑब्जेक्ट की डेंसिटी पानी से ज्यादा होगी, पानी से ज्यादा होगी, वो क्या करेगा, सिंक करेगा, डूब जाएगा। जिसकी भी डेंसिटी ज्यादा होगी ना, जैसे हमने लोहे की कील डाल दी तो वो डूबेगी। और जिस भी ऑब्जेक्ट की डेंसिटी पानी से कम होएगी, की डेंसिटी पानी से कम होएगी, पानी से कम होएगी, वो फ्लोट करेगा। बस ये वाली चीज आपने ध्यान रखना है, ठीक है, ये वाली चीज आपने ध्यान में रखना है। उसके बाद यहाँ से देखो क्या बताना है हमें कि आइटम बताने हैं जो वाटर पे फ्लोट करे। दो तीन चीजें हैं हमारे पास। तो अगर आप वाटर की डेंसिटी देखोगे ना, तो वाटर की डेंसिटी होती है हमारे पास वन ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब होती है। और यहाँ पे ऑयल की डेंसिटी देखोगे तो वो जीरो पॉइंट नाइन के करीब होती है, जीरो पॉइंट नाइन। और जो केरोसिन ऑयल होता है, केरोसिन होता है, उसकी डेंसिटी होती है जीरो पॉइंट एट। तो यहाँ से हमें पता चला कि देखो वाटर की डेंसिटी वन है, ऑयल और केरोसिन की डेंसिटी वाटर से कम है। तो वाटर अगर हमने लिया है और उसमें हमने ऑयल और केरोसिन डाला है, ऑयल और केरोसिन दोनों की डेंसिटी पानी से कम है, तो दोनों ही पानी में सिंक नहीं करेंगे, दोनों ही पानी में क्या करेंगे, फ्लोट करेंगे। तो ये तो बस इतनी बात थी, ठीक है। अब हमें तो कुछ ऐसे आइटम बताने हैं जो पानी पे फ्लोट करेंगे, तो बता सकते हैं हम अपने अकॉर्डिंग। जैसे हमारे पास पेपर हो गया, वुड प्लास्टिक हो गया, थर्मोकोल हो गया, कॉर्क हो गई। तो ये सारी चीजें क्या है, इनकी जो डेंसिटी होती है ना वो इतनी ज्यादा नहीं, नहीं होती, सारी चीजें हैं ये फ्लोट करेंगी। और ये है ना ऑयल और केरोसिन पे भी फ्लोट करेंगी क्योंकि इनकी जो डेंसिटी है उनसे भी कम होती है। तो बस यही इस क्वेश्चन में हमसे पूछा गया था। बस इसके लिए आपको डेंसिटी का पता होना चाहिए कि कौन सी चीज की डेंसिटी कितनी होती है।
उसके बाद नाइन देखो, क्वेश्चन सेवन देखो, find the odd one out from the following. इनमें से आपको ओड बताना है कि कौन सा ओड होगा बाकी की बजाय। तो देखो चेयर है, बेड है, टेबल है, बेबी है, कपबोर्ड है। तो ये तो देखो बिल्कुल आप देख के भी बता सकते हो, ये सारी चीजें वुड की बनी हो सकती हैं, लेकिन क्या बच्चा वुड का बने होएगा? तो नहीं होएगा। तो ओड क्या हो गया यहाँ से, बेबी हो गया। उसके बाद देखो रोज है, जैस्मिन है, बोट है, मैरीगोल्ड है, लोटस है। तो रोज भी फूल है, फ्लावर है, जैस्मिन भी फ्लावर है, मैरीगोल्ड भी, लोटस भी, लेकिन क्या बोट फ्लावर है? नहीं है। तो ओड क्या हो जाएगा, बोट हो जाएगा। उसके बाद aluminium, iron, copper, silver, sand. तो एल्यूमिनियम भी मेटल है, आयरन भी, कॉपर भी, सिल्वर भी, लेकिन मिट्टी मेटल नहीं है, तो सैंड हो जाएगा। उसके बाद देखो शुगर है, साल्ट है, सैंड है और कॉपर सल्फेट है। तो देखो शुगर भी पानी में डिजोल्व हो सकता है, साल्ट भी हो सकती है, copper sulphate C U S O four भी हो सकता है, लेकिन मिट्टी पानी में डिजोल्व नहीं हो सकती। तो हमारे पास क्या हो जाएगा, ओड सैंड हो जाएगा। तो बस यही था इसके क्वेश्चंस में। अगर इतने क्वेश्चन और साथ में वो वाली वीडियो देखी है ना, तो अगर यहाँ से क्वेश्चन आया तो वो आपका लीव नहीं होगा। तो आपको कमेंट सेक्शन में बताना कि ये वाली सीरीज आपके लिए हेल्पफुल होती है या नहीं होती। तो फिर अगर हेल्पफुल होती है तो हम इसको पूरा पूरा करेंगे, एग्जाम तक कंटिन्यू रखेंगे इसको, अदरवाइज फिर कोई फायदा नहीं है अगर ये चीज़ आपके लिए हेल्पफुल नहीं होती है। तो बस आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। Thanks for watching my video.